हाई अम शुश्मिता वैनाच जी क्या आप लखी हो तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे और वीडियो के अंत में मैं आपको इस कोश्चन का एंसर भी बताऊंगी पर उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि लखी बनते कैसे है पिसली बार मैंने वीडियो बनाए थी कि आप confident कैसे बन सकते हो अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप चाके देख सकते हो तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते है तो लखी बनना डिपेंड करता है चार चीज़ के उपर expectation, attitude, experience और opportunity नमबर वन, expectation दोस्तों जो topper होते हैं वो लखबख हर बार top करते हैं क्योंकि एक बार top करने के बाद उसके मम्मी पापा तारीफ करते है मेरा बेटा कितना अच्छा है, कितना परता है teachers भी बोलते हैं कि ये बहुत अच्छा student है, हमारा नाम राशन करेगा तो इस तरह से सबका उससे एक expectation रहता है, तो वो खुद भी सोचता है कि सब मेरे बारे में इतना अच्छा सोचते है, तो मुझे भी उनके expectation पे खरे उतरना होगा इस तरह से उसका मैनत उसका luck बन जाता है, तो आपको भी अगर lucky बनना है, तो खुद से expectation भी रखना है अब ये मत expect करो कि मैं बड़े हो के चोड़ बनूंगा, कुछ ढंका करो दोस्तों कुछ लोग अपने आपको lucky समझते है, तो कुछ लोग कुद को unlucky समझते है Actually ये उनके attitude पे निर्भर है For example, अगर दो लोगों का accident हो जाता है और दोनों के हाथ से खून बैने लगता है तो एक ने बोला कि मेरा luck ही खराब है, इसलिए मेरा accident हो गया और दूसरे ने बोला कि मेरा luck कितना अच्छा है कि मैं बज गया Accident में मैं मर भी सकता था, पर बस थोड़ी सी ही चोट लगी है तो दोस्तों देखा, situation सेम है, पर दोनों का reaction अलग तो हमारा luck हमारे attitude पे depend करता है कि हम हर चीज़ को किस तरह से देखते है Number 3, Experience क्या आपने सोचा कि आप खुद को lucky या unlucky क्यों समझते हो उसका कारण है आपका अनूभव अगर आपके साथ past में बहुत कुछ गलत हुआ हो तो आप खुद को unlucky समझ लेते हो और अगर आपके साथ पहले बहुत कुछ अच्छा हुआ हो तो आप खुद को लखी समझ लेते हो क्यों? सही बोला ना एक बार कुछ लोगों को एक निउस पर दिया गया था और उन्हें उसमें टोटल पिक्चर्स कितने हैं वो गिरने को कहा गया तो कुछ लोगों ने उसे गिरने में दो मिनिट्स लगाए तो कुछ दो सेगंस ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो खुद को लखी समझते थे उन्होंने सेगंड पेज पे ही देख लिया था स्टॉप काउंटिंग है राज टोटल फॉर्टी टू पिक्चर्स तो उन्होंने जल्दी से एंसर दे दिया वही जो खुद को अनलखी समझते थे वो बस पिक्चर्स गिनते रह गए और गिनने में जादा टाइम लगाया तो जो लखी होते है वो ओपर्चिनिट ढूनने में माहिर है और यही चीज उनको और भी लखी बनाती है तो देखा कैसे चार चीज आपको लखी या अलखी बनाते है खुद मैनत नहीं करते तो किस्मत पे दोज़्दे देते है मैनत करके देखो किस्मत अपने आप चमक जाती है तो आशा करती हूँ आपको अपने कोश्चन का एंसर मिल गया है अगर मिल गया हो तो comment में yes लिखना और नहीं मिला है तो no लिखना तो मैं आपको अगले दिन इसका answer बताओंगी वीडियो अच्छी लेगी हो तो like, comment, share और subscribe करते न तो फिर मिलेंगे next Wednesday को तब तक के लिए goodbye and good luck